हेलो दोस्तो आप शबका भुद्बोश वागत हैं दोस्तो आज से हम क्लास 11 चैमिस्टी में कार्बनिक रसाइन औरगनिक कैमिस्टी का महाशंग्राम चालू कर रहे हैं तो दोस्तो जब तक हमारी औरगनिक कैमिस्टी चलेगी तब तक हमसे आपको जुड़े रहना है ठीके और दोस्तों से भी कहिएगा कि हमसे आकर जुड़ें और यदि आपको सबसे इजी तरीके से और भूत अच्छे से केमिस्ट्री और विनिक केमिस्ट्री को शमझना हैं तो हमसे अंत तक जुड़े रहना पड़ेगा सबी वीडियो के लिए ठीक है तो दोस्तों आए हम इसको स किका सबसे इस कार्वनिक रसाएन का का ही मतलब जान लिजिए की और मेरे भाई उ मेरे ये कार्बनिक रसाइन जो होती है ये रसाइन विज्ञान की ही साखा है और ये रसाइन विज्ञान की ऐसी साखा है जिसमें हम कार्बनिक योगिकों का एवं कार्बन की स्रंखला का कार्बन का अध्यन करते हैं मतलब कार्बनिक रसायन में मेरे भाई टोटल हम कारवन को पढ़ते हैं और कार्बन के योगिकौं को पढ़ते हैं ठीक है अब तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कार्बन से ही तो मेरे भाई जो कार्बन होता है इस कार्बन का जो पर्मानुक्रमांक है वो पर्मानुक्रमांक क्या होता है छे होता है कितना होता है छे तो छे पर्मानुक्रमांक होता है तो यदि इसका हम इलेक्ट्रोनिक बिन्यास करें तो पहली कख्छा में कितने इलेक्ट्रोन आते हैं दो और दूस स्ख्चा में 4 ₩ मतलब हम यह कह सकते है कि इसका सईूजक्ता कोस होता है इस सईूजक्ता कोस में 4 electr होते हैं मतलफ कारबन की सईूजक्ता है वो 4 है कितनी серд चार है सब्सक्राइब कारबन 2 सच्क्ता होती है वो 2 तरीके से पूरी हो सकती है, ठीक है, कैसे, कैसे, समझो, अब कार्बन की सही हो जगता दो तरीके से पूरी हो सकती है, जिसमें पहला तरीका मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तो, या तो आप कार्बन के चारो और चार बॉंड लगा दो, तो ये कार्बन की सही हो जاخता पूरी हो जाएगी योकि इसके अंतिम कोस में कितने लेक्ट्रोन है चार तो इसकी सही हो जाकता तो चार करने के लिए चार और आप चार बॉन्ड लगा सकते हो मैं यह जदि आप ऐसा नहीं करना चाहेते हैं आप को यह पसंद नहीं है तो आप क्या कीजिए मेरे भाई दो बॉंड आप इस तरफ लगा दो और दो बॉंड आप इस तरफ लगा दो तो कार्बन की बैलेंसी चार हो गई दो और दो चार ठीक है आपको ये तरीका भी पसंद नहीं है तो आप क्या कर सकते हो मेरे भाई एक तरफ आप तीन बॉंड लगा दो और एक तरफ आप एक बॉंड लगा दो तो तीन और एक चार से कार्वन की बैलेंस ही हो जाती है पूरी आप आपको ये भी नहीं है पसंद तो आप क्या कर सकते हो तीन बॉंड आप इस तरफ लगा सकते हो और एक बॉंड आप इस तरफ लगा सकते हो तो ये जाती है किसमें चेंज होती है बंड में चेंज हो जाती है जैसे आपको पता है इसके सही लगता को इसमें चार एलेक्ट्रोन है तो इसके उपर फूर प्लस या फूर माइनस चार्ज हो सकता है ठीक है लेकिन यहां पर जो और्गनिक केमिश्टी है इस फूर प्लस या फूर म आप इन तरीकों से लगा सकते हो ठीक है एक तो कार्बन को बैलेंस करने के लिए ये तरीका हो गया है ना चलो दूसरा मेरे भाई कार्बन को बैलेंस करने का तरीका ये है कि देखो कार्बन की बैलेंसी कितनी है चार है तो कार्बन की बैलेंसी चार है तो कार्बन से कोई एक स सहीं हो जाकता वाला है अशाहीं हो जहते हैं मतलब हैच के पास कितना होता है एक देखो 1-4, 1-4 या मतलब H के पास 1 bond होता है ठीक है अब कारवन को कितने bond चाहिए होते हैं कारवन को 4 bond चाहिए होते हैं तो 4 bond कितने H पूरा करेंगे देखो 1 bond, sorry 1 H 1 bond देता है तो 4 H देंगे न 4 bond तो इससे आप कितना 4 H जोड़ दो तो ये कारवन की सही जगता पूरी हो जाती है तो 4 H में होती है या फिर 4 bond में होती है या पिस तरीके जो सकते हैं ना दूसरा तरीका मेरे भाई ऐसा है कि आप इसमें 3 H और 1 bond लगा सकते हो देखो 3 H दे देगा और 1 bond तो ये 4 हो गए है ना अंगला हमारा यह है कि आपको यदि 2H लगाना है तो आपको दो बॉन्ड लगाना पड़ेगा, तो 2 और 2 4. आपको तीस्रा अंगला तरीका आपको चाईए है, तो यदि आप एक carbon लगा रहे हो, नो आपको इसके साथ 3cz बॉन्ड लगाने पड़ेगे, कितने bond? 3 oppose तो ये भी हमारा तरीका है carbon को balance करने का ठीक है तो ध्यान दखना carbon और दौर यह ओसकता हैं इसे पूरा हो सकता है तो यह तरीक पर बापस थार दिक के- धीडे मेरे भाई हम कार्वनिक योगित पर चलेंगे हम पूरा आपको कर्वनिक कैमिस्टरी और रिमिस्टरी पूरा सिक्षा शखा यह विए तो हम एक एक आपको topic clear कराएंगे ठीक है तो ये कारवन से संबंद चीजें हुई अब दोस्तों हम कारवन के अंगले topic पर आते हैं अब दोस्तों कारवन की संख्या को हम पता करते हैं जैसे एक कारवन है तो उसे क्या बोलेंगे दो है तो क्या बोलेंगे ऐसा ठीक है तो मेरे भा बोलते हैं हम मैथ क्या बोलते हैं मैथ बोलते हैं यह आपको याद रखना कारबन की संख्या एक है तो हम इसे क्या बोलेंगे मैथ बोलेंगे कारबन की संख्या दो है तो इसको हम बोलेगे एथ क्या बोलेंगे एथ बोलेंगे कारबन की संख्या तीन है तो इसको बोलते हैं हम प्रोप क्या बोलते हैं प्रोप बोलते हैं ठीक है कारबन की संख्या चार है तो इसको मेरे भाई हम बोलते हैं ब्यूट बोलते हैं क्या बो अब कार्बन की संख्या 6 है तो इसको हम बोलते हैं हैक्स बोलते हैं क्या बोलते हैं हैक्स बोलते हैं ठीक है अब इसके बाद कार्बन की संख्या मेरे भाई 7 है तो इसको हम बोलते हैं हैप्ट क्या बोलते हैं हैप्ट बोलते हैं कार्बन की संख्या 8 है तो इसको हम बोलेंग औक्ट बोलेंगे, क्या बोलते हैं, ओक्ट बोलते हैं, ठीक है, कार्बन की संख्या 9 रहेगी, तो इसको बोलेंगे हम 9, क्या बोलेंगे, 9 बोलेंगे, ठीक है, चलो, है ना, और कार्बन की संख्या यदि 10 है, तो इसको हम बोलते हैं, डैक बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते है डैक बोलते हैं तो इतना मेरे भाई आप याद रखना बांकि और आपको देखो जरुवत आपको केबल 6 कार्बन तक पढ़नी है पूरी आपको और्गनिक केमिस्टी पढ़नी है ये भी मैंने आपको लेकिन बता दिया ठीक है अब इतना समझने के बाद आपको दोस्तों कार कार्बनिक योगिकों की स्रैनियों को पढ़ना पड़ेगा तो मेरे भाई जो कार्बनिक योगिक हैं है ना इनकी सजातिय स्रैनि है ना तो आप हेडिंग डाल लीजिए कार्बनिक योगिक की सजातिय स्रैनि कार्बनिक कार्बनिक योगिकों की योगिकों की सजातिय स्रैन स्रेनी ठीक है कार्वनिक योगिकों की सजाती स्रेनी ठीक है अब ये कार्वनिक योगिकों की सजाती स्रेनी क्या होती है ये आपको समयना पड़ेगा क्योंकि यही चीज आपको सिखाएगी योगिक के बारे में यही चीज आपको कार्वनिक योगिक के बारे में आपको बता है जिसमें कार्बन और हाइडरोजन क्या बोला मैंने जिसमें कार्बन और हाइडरोजन का जो अनुपात होता है वो समान होता है ठीक है तो मैंने क्या बोला ऐसी स्रेणी जिसमें कार्बन और हाइडरोजन का अनुपात समान होता है सजाती इस रेणी या कार्बने की योगिक तो इनकी संख्या जो मेरे भाई है वो कितनी है चार है कारवनिक योगिकों की जो सजाती स्रेणी है इसकी संख्या मेरे भाई कितनी है चार है ठीक है तो चार है तो देखते हैं आपने स्टार्ट कौन-कौन सी है ठीक है तो दोस्तों पहली स्रेणी जिसका नाम है जिसका नाम है एलकें सरहनी, तो आप हैडिंग डाल दीजिए, एलकें सरहनी, एलकें सरहनी, यह एलकें सरहनी, ठीक है? अब इस एलकें σεयनी के बारे में बात करें, तो दोफ तो आप थोड़ा सा इसको फढ़िये, फिर से एक बार नाम लीजिए, एल केन मतलब इसमें जो प्रत आ रहा है वो क्या आ रहा है एन देखो एल केन मतलब एन प्रत क्या आ रहा है मेरे भाई इसमें एन आ रहा है तो ये आएगा इसमें जो प्रत आएगा वो एन आएगा आप इसको याद रखिएगा आपको अभी मैं जरूवत बता दूँगा इसकी क्या जरूवत है तो प्रत है इसमें क्या N है तो ये आ गया प्रत अब दोफ्तो इस त्रेणी के फॉर्मूले की बात करूं तो इस त्रेणी का मेरे भाई जो फॉर्मूला होता है वो होता है C N H 2 N प्लस 2 C N H 2 N प्लस 2 ये एलकेंस रेणी का फॉर्मूला होता है अब ये फॉर्मूला हमें क्या सिखाएगा तो ये दोस्तो हमें योगिक के बारे में सिखाएगा ठीक है चलो इतना समझ गए अब मैं दोस्तो एक चीज और इसमें बताना चाहता हूँ कि दोस्तो इस रेणी में एक भी बॉन्ड नहीं होता इस रेणी में मेरे भाई एक भी बॉन्ड नहीं होता मतलब इहां पर आप लिख दो नो बॉन्ड ठीक है जैसे आपको देख रहा है न C H 4 लगा है मतलब इसमें एक भी बॉन्ड नहीं है मलब ऐसा ही कुछ योग एक बनाती है तो इसमें no bond होता है कोई bond नहीं होता है ठीक है चलो अब इस स्रेणी की परिभासा की अगर मैं बात कर दूँ तो ऐसी स्रेणी मलब ऐलकेन स्रेणी ऐसी स्रेणी होती है जिसमें प्रत N होता है इस रेणी का सूत्र C N S 2 N प्लस 2 होता है इस रेणी में कोई बंध नहीं होता कोई बंध नहीं होता ये इसकी परिवासा हो गई अब इसके example पे आता हूँ जो most है ठीक है देखो अब मैं formula को समझाता हूँ मेरे भाई इसका formula है C N S 2 N प्लस 2 ये इसका formula है मतलब मुझे देख रहा है देखो दोश्टो आप इसको छिपा लो अभी इसको छिपा लो देखो C N कितना है N तो H कितना है मेरे भाई 2 N है मतलब जो hydrogen है न मेरे भाई वो carbon से कितना है hydrogen carbon का क्या है दोगना देखो C N और H क्या है 2 N मतलब दोगना है लेकिन दोगने से भी भाई 2 अधिक देख रहा है यहाँ पर मैंने च्पाया था तब देखो अब देखो पूरा दोगने से कितना अधिक है 2 मतलब ये याद रखना दोस्तो कि जो L के इन स्रैनी होगी उस स्रैनी में जो हाइड्रोजन होता है वो हाइड्रोजन कार्बन के दोगने से दोगने से दोगने से दोगने से कितना अधिक होता है अब इसका फॉर्मूला बनाओ तो इसका फॉर्मूला बनाओ अब यदि दोस्तों मैं N की जगह एक ले लू तो N मैंने 1 ले दिया तो H क्या है? 2 N प्लश 2 तो अब H मन उसमें मैं बन रखूँगा मन उसमें मैं बन रखूँगा तो 2 1 M 2 में कितना जोड़ना पड़ेगा? 2 2 1 M 2 और 2 में 2 जोड़ तो कितना हो जाएगा? 4 मतलब मेरे भाई इसमें यदि मैंने n कमान एक लिया तो मुझे h कितने लेने पढ़ेंगे चार लेने पढ़ेंगे कितने लेने पढ़ेंगे चार है ना तो c1 h4 मैंने देखा कि जो कारवन का दुगनी से कितना है दो अदेख है देखो एक का दुगना कितना होता है दो और दो में जो जो दो तो कितना हो जाए चार मतलब यह L-cancerinica है C1H4 किसका है L-cancerinica इसको CH4 भी लिख सकते हो क्यों कोई बन का तो कोई मतलब नहीं होता ना ठीक है तो अब चलो इसमें एक बात और बताओ मुझे यह बहाई इसमें यह बताओ कि एक कारबन को हम बोलते क्या हैं तो एक कारबन को बोलते हैं मैथ और यह कौनसे स्रेणी का है L-can तो L-cancerin में प्रत्ति क्या होता है N तो मैथ में आप N जोड़ दी जिए क्या बन गया यह मैथन बन गया मैथन तो यह इसका नाम क्या है मेरे भाई इसका नाम है मैथन थीक है चलो अब आप 2 कारबन ले लोग तो hydrogen आपको 2 अधिक लेने पड़ते हैं ना, तो 2 का दोगना कितना? 4, और 4 में 2 जोर दो, तो कितना? 6, तो मतलब hydrogen आपको कितने लेने पड़ेंगे ना, मेरे भाई, 6 लेने पड़ेंगे, समझ गहे ना, देखो दोगने से दोवा देख लेना तो 2 का दोगना 4 और 2 6 ठीक है अब 2 कारवन को क्या बोलते है मेरे भाई एथ बोलती है क्या बोलती है एथ और इसमें हमें क्या जोड़ना है एन जोड़ना है तो यह क्या हो जाएगा मेरे भाई एथ हैं क्या हो जाएगा एथ हैं ठीक है तो ध्यान रखना, मैथन क्या होता है, CH4, और एथन क्या होता है, C2H6, any problem, ठीक है, अब मेरे भाई, थोड़ा सा और बताते हूं, देखो, C2H6 है, C2H6 हो गया, चलो, ठीक है, इसको मैं बादें बताऊंगा, ठीक है, चलो, अब मैं 3 कार्बन ले रहा हूं, है न, तो कार्ब है, तीन कार्बन को क्या बोलते है, प्रोप, और प्रोप में N, एल कैंसर है, N जोड़ दो, तो क्या बन जाएगा, प्रोपेन बन जाएगा, क्या बन जाएगा, प्रोपेन बन जाएगा, तो इस टाइप से मेरे भाई, आप और भी बना सकते हो, प्रोपेन बना सकते हो, है आफन से जब बना दोगे तो ब्यूटैन बन जाएगा पांच से बना दो गहतेगा शेशेश सी रखेशन बन जाएगा ऐसे बन जाएगा ठिक है अब इतना समझ गया हो तो आप आप बना सकती हूं कोई नहीं है ठीक है मैं आप आपसे पोछूँंगा होउमबर्क में दूंगा तो मतलब यह रहा कि यह हम वर्क है आप रहा करणा और बताना के सारा हमnet हमबर्क स्रेनि का नाम है एल किल स्रेनि स्रेनि तो मेरे भाई जो एल किल स्रेनि में प्रत्य क्या हुआ देखो एल किल मतलब प्रत क्या है मेरे भाई इल है क्या है इल है तो प्रत इल हुआ अब हम इसके फॉर्मूलों की बात करें तो मेरे भाई इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है इसका मतलब क्या है इसका मतलब ब्रहे है इसमें जो हाइड्रोजन है कार्बन के दुगने से एक अधिक आपको दिख रहा है इसमें दो अधिक भंड रा तो आंगे बात करों आधिक पर में भाई तो मेरे भाई इसमें सिंगल बॉंड होता है क्या होता है सिंगल बॉंड होता है तो ध्यान रखना इस रहनी में कौन सा बॉंड होता है सिंगल बॉंड होता है चलो समय ले रहा हूं तो हाइडोगन मुझे दोगने से एक अधिक लेना ना m duda दो से एक कर दो कितना होगा तितर मतलब सी एच मैं ऐसके रहने पड़िए एक तो इस Bruselas रही नहीं तो मैध और मैध और यह कॉंशी स्व्रैनि है ये मेध में जोड़ारो तो क्या बन जाता है मैधिल बन जाता कि ये हो गया हमारा अब यदि हम दो कारबन ले तो हाइडोजन कितना लेना पड़ेगा दुगनी से एक अधिक तो दो का दुगना कितना चार और चार में एक जोड़ दो से कितना हो गया पांच तो पांच हो गया तो हाइडोजन हमें कितनी लेने इसमें पांच लेने हैं अब दो कारवन को क्या बोलते हैं एथ तो एथ में इल जोड़ दो तो क्या हो गया ये एथ थिक。」 क्विया paid paid से मघला थिक स्मझजेखेंगा है आप कारबन याद हमें तीन लेना थे तो váy नहीं भीब तो मुझाने तो इसका तो क्या बनजाएगा प्रू पेल तो इसका नाम है prob闹ल तो अब आंगे बूटल पेंटिल हैक्सल ही इस आपया हम्र्ट है आपको सिंगलory हुसता है etid और कारबन के साथ तो एक बॉंड लगा पड़ेगा तो सम्वें एक बॉंड लगएगा एस्में भी एक बॉंड लगएगा और इसमें भी एक बॉंड लगएगा समझे ले मतलब इसमें सिंगल बॉन्ट होता है कोई दिकत है ठीक है तो यह हमारी An кमें पिस रही नि हुई मेरे भाई और नेक्स्ट हमारी स्रैणी हैा यहां पर हम लिए रहे थाइड की कैई अब मेरे भाई इस एलकीन स्रेडी की बात करूँ प्रत की बात करूँ तो देखो एलकीन एलकीन मतलब प्रत आ रहा है क्या बड़ी इलकीन गत हों गया अब मैं सूतर की बात करो, तो मेरे भाई इसका सूत्र होता है, CnH2n, CnH2n, 2n, मतलब मेरे भाई जो हाइडोजन होता है, इसमें कार्बन का केवल और केवल दुगना होता है, हाइडोजन जो कार्बन का कैसा होता है, केवल दुगना होता है, मतलब कार्बन एक है, तो हाइडोजन दो होंगे कारवन दो हैं तो हाई ड्रोजन चारों में बास ठीक है चलौ आगदे समय लो तो आब आगे समझे तो दोस्तो रेgebaut इनफ़ेंगे डवल बॉनोंड होता है कौन से बॉनड होता है Ł отв होता है ठीक है डवल बॉन होता तो मैं आपको इसके notes भी provide कर दूँगा, कोई दिकत नहीं है, ठीक है, चलो, ठीक है, तो यह double bond होता है इसमें, अब example की बात करें दोस्तों, इसमें एक carbon होगा, तो hydrogen कितने होंगे कि बद दगने होते हैं, तो एक का दगना कितना होता है, दो, तो इसमें 2 hydrogen, लेकिन एक को हम हाई क्या हो जाता है, मैथीन हो जाता है, क्या हो जाता है, मैथीन हो जाता है, ठीक है, अब यदि, इसमें आप carbon 2 लोगे, carbon कितने लोगे, 2, तो hydrogen आपको कितना लेना पड़ेगा, दोगना, मतलब hydrogen आपको 4 लेना पड़ेगा, ठीक है, तो आप 2 को क्या बोलते हैं, एथ, ए पड़े सब्सक्त टिक साजी फीन क्वहाई है इसके बाद आप तीन कारबन लोगे तो है ड्मीडोजें आको कितना लेना पड़ेगा तो उनको क्या बोलते हैं इन जो इसके बाद के आप बनाई करने के प्रोपीन यह थो इहां आप डबल-ट लगा सकते हो यहां आप double bond लगा सकते हो यहां आप double bond लगा सकते हो ठीक है बस यह लगाना मत आप याद रखना कि इसमें यह होता है बांकि यह double bond लगाना मत कोई दिक्कत नहीं ठीक है हर एक concept चेक आपको clear होता जा रहा है ठीक है next training है हमारी दोस्तो एल काइन स्रेनी यह हमारी fourth और last training है एल काइन स्रेनी एल काइन स्रेनी एल काइन स्रेनी ठीक है तो दोस्तो इस एल काइन स्रेनी का प्रत्त आप निकाली एल काइन मतलब इसका जो प्रत्त आएगा मेरे भाई वो क्या आएगा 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 क्या आएगा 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 अम मैं दोस्तों इसके सूत्र की बात करूं तो इसका जो सूत्र होता ना मेरे भाई वो होता है CnH2n-2 ये इसका प्रत्त होता है CnH2n-2 तो भाई ये फॉर्मुला बन गया CnH2n-2 ये इसका फॉर्मुला इसका मतलब क्या है मेरे भाई इसमें जो हाइडोजन होते हैं कार्बन के दुगने से दो कम होते ह ध्यान रखना दोगने से दो कम हैं दोगने से दो कम होते हैं ठीक है चलो आप इसका फॉर्मूला आप दोस्तों इसका बॉंड और बता देता हूं इसमें बॉंड होता है मिरे भाई तिरपल बॉंड होता है तिरपल बॉंड तिरपल बॉंड यह तिरपल बॉंड इसमें होता तो एक का दुगना करो, एक का दुगना कितना हो गया, दो हो गया, और इस में से दो कम करना है, तो दो में से दो कम कर दो क्या हो गया, जीरो, मतलब हाइडोजन हमें क्या लेना है, जीरो, और जीरो का मतलब क्या होता है, एक भी हाइडोजन हमें नहीं लेना, तो मतलब दोस् तो कितने बच चार और चार में से दो कम कर दो तो मतलब हाइडोजन हमें कितना लेना इसमें दो लेना है ठीक है अब दो हाइडोजन लेगे तो कितने बच चार मतलब हाइडोजन आपको कितने लेने चार अब तीन को क्या बोलते है प्रोप और प्रोप में आयन जोड़ दो तो क्या बन जाएगा है प्रोप आयन बन जाएगा तो पाएं ठीक है चलो आप समझ गए ना कोई देखकत नहीं हो गई ठीक है अब इसमें त्रपल बॉंड होता है तो देखो वाई एक कार्बन है क्या है एक कार्बन है सम्में त्रपल बॉंड होता है तो इसमें सम्में त्रपल बॉंड लगेगा सम्में त्रपल बॉंड लगे कोई दिक्कत नहीं है, तीन कारवन से balance नहीं होगा, लेकिन अपने साथ ये किसी sum को एक जोड़ लेगा, है न, तो ये 3 wand लग जाएगा, और एक sum को जोड़ लेगा, तो ये balance हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, तो sum में triple wand होता है, तो ध्यान रखना मेरे है न और अभी तक आपने हमारे चैनल को शब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तो इस और्गिनिक केमिस्ट्री की सीरिज में हम से आपको जुड़े रहना है यादि आपको सबसे आंगे रहना है तो चलो ठीक है तो दोस्तो फिर मिलते हैं जैहे झाल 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 झाल